नमस्कार दोस्तों, कैसे हैं आप लोग? 30 अगस्त 2022 के डेली News Analysis और Editorial Analysis में आपका स्वागत है। एडिटोरियल्स लगभग पाँच डिस्कस करूँगा मैं आपके साथ। कौन कौन से एडिटोरियल्स? तो देखिए, दो तीन एडिटोरियल्स तो फ्रीबीज को लेके हैं, तो उसके बारे में हम ज्यादा बातचीत नहीं कर रहे हैं। फ्रीबीज से रिलेटेड एक एडिटोरियल है direct benefit transfer. Y S Jagan Mohan Reddy ji ने आंध्र प्रदेश के अंदर क्या क्या किया, उसको फ्रीबी बोला जाएगा या एक्चुअली में वो ग्राउंड लेवल पे लोगों को बेनिफिट कर रहा है? एक इंडिविजुअल है जो कि आंध्र प्रदेश की सरकार में काम करते हैं और इनका व्यू पॉइंट देखेंगे कि कैसे वाई एस जगन मोहन रेड्डी जी की स्कीम से वो लोगों के लिए यूजफुल है। इस पर्टिकुलर आर्टिकल में एक लीडर और उसकी पॉलिसीज की तारीफ हो रही है, बट वो पॉलिसीज एक्चुअली में क्या ग्राउंड लेवल पे बेनिफिशियल हैं, इसके बारे में हम और आप थोड़ी एनालिसिस करेंगे, ठीक है ना। अलग-अलग राज्यों का जो डेवलपमेंटल और एडमिनिस्ट्रेटिव मॉडल होता है उसके बारे में भी हल्की फुल्की जानकारी देना कहीं ना कहीं हमारी अंडरस्टैंडिंग को बढ़ाता है। फिर patriarchal mindset of the legal system, Kerala के अंदर एक सेशंस कोर्ट ने एक इंडिविजुअल को एंटिसिपेटरी बेल दे दी। किस बेसिस पे? उसने एक औरत के साथ बदतमीजी की थी और उसने ये पॉइंट पेश किया कि ये बदतमीजी मैंने इसलिए की क्योंकि उस उस औरत ने मतलब ऑफेंसिव ड्रेसिंग पहुँच रखी थी, मतलब सिडक्टिव ड्रेसिंग पहुँच रखी। अक्सर कर क्या होता है कि लड़कियाँ जब शॉर्ट्स पहनती हैं, ओवरऑल कह लो मतलब कि ऐसे कपड़े पहनती हैं जो कि उनको अच्छा लगता है, छोटे कपड़े पहनना उनके लिए स्टाइल सेंस है, लेकिन बहुत सारे लोग बोलते हैं कि यार ये तो हमारे सोसाइटी के और नॉर्म्स के खिलाफ है, तो इस बात को लेकर उनको क्रिटिसाइज किया जाने लगता है। तो यही पेट्रियार्कल माइंडसेट केरला हाईकोर्ट भी रख के बैठा है, जो कि बिल्कुल गलत है, तो इसको यहाँ पे समझने की कोशिश करेंगे। फिर न्यू फैसेट्स ऑफ टेररिज्म, इस रिस्पेक्ट में एक आर्टिकल है। बेसिकली सलमान रश्दी और अभी जो पुतिन के एक बहुत क्लोज एड की डॉटर को जो एलिमिनेट किया गया, असैसिनेट किया गया, इसके रिस्पेक्ट में एक आर्टिकल, इसको देखेंगे। फीफा सस्पेंशन से रिलेटेड एक छोटा सा आर्टिकल है, देख लेंगे। कांग्रेस पार्टी के इंटरनल प्रेसिडेंट के, कांग्रेस पार्टी के वर्किंग प्रेसिडेंट के इलेक्शंस होने वाले हैं। अब इस बात को लेके ये जो गांधी फैमिली है वो किस हद तक न्यूट्रल है, ओवरऑल क्या माहौल चल रहा है कांग्रेस के अंदर, ये सब यहाँ पे बताया गया है, इसको पर्टिकुलरली देखेंगे। फिर भाई आज की जो इंपॉर्टेंट न्यूज़ है उसमें एक न्यूज़ तो ये है कि पाकिस्तान में फ्लड्स आ रखे हैं ज़बरदस्त। ये कोई नई न्यूज़ नहीं है, आपको पता ही होगा। ऐसा बताया जा रहा है कि एक तिहाई पाकिस्तान इस समय पे पानी के नीचे डूबा हुआ है। इस बीच में पाकिस्तान में ऑब्वियस ही बात है कुछ एसेंशियल चीज़ों की कमी पड़ गई है, तो पाकिस्तान के जो फॉरेन मिनिस्टर हैं वो इंडिया के साथ ट्रेड को रीओपन करने की बातचीत कर रहे हैं। हालाँकि पाकिस्तान का ये बोलना है कि हम पॉलिसी नहीं बदलेंगे, इंडिया ने 370 हटा दिया, कश्मीर के स्टेटस को बदल दिया, तो वो पॉलिटिक्स इनकी चलती रहती है। बट इस समय पे पाकिस्तान की एक्चुअली में हालत बहुत ज़्यादा खराब है, तो इस कंटेक्स्ट में इंडिया के साथ ट्रेड रीस्टार्ट करना चाहते हैं, इस न्यूज़ को देखेंगे। इंडिया के अंदर वायलेंट क्राइम्स फिर से बढ़ गए हैं और ऑलमोस्ट प्री कोविड लेवल पे पहुँच चुके हैं। दिल्ली सबसे अनसेफ मेट्रो है वुमेन के लिए। Tribe categorisation work delays benefit, tribals का कैटेगराइजेशन नहीं हुआ और इस कैटेगराइजेशन के नहीं होने के चलते, इसके डिले होने के चलते हो ये रहा है कि बहुत सारे ट्राइबल्स के पास जो बेनिफिट पहुँचने चाहिए थे वो बेनिफिट पहुँच नहीं पा रहे हैं।
फिर नेशनल फार्मास्यूटिकल प्राइसिंग अथॉरिटी ने कुछ पर्टिकुलर ऐप्स लॉन्च किए हैं ईज ऑफ डूइंग बिजनेस को अच्छा करने के लिए, क्या है देखेंगे। और इराक के अंदर एक शिया क्लेरिक है सदर, इन्होंने अपना रेजिग्नेशन अनाउंस किया। अब जैसे ही इन्होंने रेजिग्नेशन अनाउंस किया वैसे यहाँ पे भारी बवाल मच गया और इस भारी बवाल में तीन लोग की यहाँ पे मृत्यु हो गई। तो इस पर्टिकुलर न्यूज़ को देखेंगे। तो ओवरऑल इतने Current Affairs और एडिटोरियल मैं आपके साथ डिस्कस करने वाला हूँ। आगे बढ़ने से पहले वीडियो पर लाइक का बटन दोस्तों, चैनल को अब तक शेयर और सब्सक्राइब नहीं किया कर लीजिए, इंस्टाग्राम पे फॉलो कर लीजिए, Telegram Group ज्वाइन कर लीजिए, ज़्यादा से ज़्यादा लोगों के साथ लेक्चर्स को शेयर करिए। हो सके तो सुपर thanks का ऑप्शन दबा के आप चाहें तो हेल्प भी कर सकते हैं। वर्ड ऑफ द डे देख लेते हैं। Word of the day है rattle. To make a noise like hard things hitting each other और to shake something so that it makes noise. मतलब कि ओवरऑल कुछ इस प्रकार का नॉइज कि भाई दो तीन चीजें आपस में एक दूसरे के साथ टकरा रही हैं, हार्ड चीजें आपस में एक दूसरे के साथ टकरा रही हैं, इसको आप बोलते हो रैटल। ठीक है ना भाई। तो अच्छा, रैटल में एक चीज और आती है, to make somebody suddenly become worried. तो दो हार्ड चीजें एक दूसरे के साथ टकरा रही और आवाज आ रही, तो इसको भी रैटल से डिनोट किया जाता है। और आपने अपने एक्शन से किसी दूसरे को ज्यादा परेशान कर दिया, इसको भी रैटल की कैटेगरी में देखा जाता है। ठीक है भाई। चलिए पहली न्यूज, प्रधानमंत्री मोदी जी ने कंडोलेंसेस ऑफर किए हैं उन लोगों को जो कि फ्लड विक्टिम्स हैं। ओके, पाकिस्तान के अंदर बहुत ही खतरनाक फ्लड्स आ रखे हैं, बहुत ही खतरनाक पानी बरसा है पाकिस्तान के अंदर। आप कह सकते हो ग्लोबल वार्मिंग का एक आफ्टर इफेक्ट पाकिस्तान के अंदर देखने को मिल रहा है। इस समय पे दुनिया में कोई भी एक ऐसी कंट्री नहीं है जहां पे ग्लोबल वार्मिंग के और क्लाइमेट चेंज के आफ्टर इफेक्ट्स देखने को नहीं मिल रहे, चाहे वो वेस्टर्न कंट्री हो, डेवलपिंग कंट्री हो, इंडिया, चाइना, पाकिस्तान, यूएस, सारी कंट्रीज को ग्लोबल वार्मिंग के आफ्टर इफेक्ट्स यहां पे देखने को मिल रहे हैं। अब इस बीच में मोदी जी ने पाकिस्तान को हार्टफेल्ट कंडोलेंसेस भेजी हैं। उनतीस अगस्त दो हज़ार बाईस को मोदी जी ने बोला कि he is very sad by the situation in Pakistan, ठीक है ना। और अभी आप देखो तो अभी लगभग पाकिस्तान के जो फाइनेंस मिनिस्टर हैं उन्होंने भी यहाँ पे स्पीच देके बोला है कि हम सोच रहे हैं कि इंडिया के साथ ट्रेड रूट्स फिर से चालू कर दिए जाए, क्योंकि कुछ एसेंशियल चीजें हैं जैसे कि सब्जियां वगैरह हो गई, इनकी कमी हो रही है पाकिस्तान के अंदर। अभी recently external affairs minister Jaishankar साहब ने भी राजा रीजनल ट्रेड की बात की है। जिस प्रकार से श्रीलंका की मदद की क्राइसिस के समय पे इंडिया ने, उस प्रकार की बाकी कंट्रीज की भी हम मदद करें। बट प्रॉब्लम यह है कि पाकिस्तान के साथ रिश्ते अच्छे करो, मदद करो, और फिर बाद में वो हमारे यहाँ पे आके बम फोड़ने लगते हैं। एक बड़े ही हाई और टॉप लेवल के ऑफिसर ने you know strictly confidential basis पे ये बताया है अपनी आइडेंटिटी को बचाते हुए कि भाई भारत सरकार ओवरऑल ट्रेड तो चालू करने को तैयार है पाकिस्तान के साथ, लेकिन पाकिस्तान भारत सरकार के अगेंस्ट टेररिस्ट को स्पॉन्सर ना करे। बहुत सारे फॉरेन टेररिस्ट पाकिस्तान के थ्रू इंडिया के अंदर आने को तैयार हैं सुसाइड बॉम्बिंग के लिए। बहुत सारे जो लाइन ऑफ कंट्रोल है पाकिस्तान इंडिया के बीच में वहां पे स्टेशन किए गए हैं।
ऐसा बताया जा रहा है कि बहुत से हो सकता है इन्फिल्ट्रेट कर गए हों, बहुत सारे इन्फिल्ट्रेशन की राह में हो। तो एक ऐसा समय जब पाकिस्तान को परेशानी है इंडिया के साथ ट्रेड शुरू करने की अगर वो बात करता है और उसी समय पे वो इंडिया के अंदर टेररिस्ट भी भेजता है, तो दोनों चीज़ें साथ साथ नहीं हो पाएंगी। पाकिस्तान स्पॉन्सर्ड टेररिज्म खत्म होगा तब पाकिस्तान इंडिया के रिश्ते अच्छे होंगे, और बहुत मुश्किल है कि पाकिस्तान स्पॉन्सर्ड टेररिज्म खत्म हो, क्योंकि पाकिस्तान की बेसिक पॉलिटिकल एथो ही इंडिया को परेशान करने में ही है। अब मोदी जी और पाकिस्तान का प्राइम मिनिस्टर शहबाज शरीफ, ये दोनों मिलने वाले हैं एससीओ समिट समरकंद, जो कि उज्बेकिस्तान 15 से 16 सितंबर में होने वाली है। 1100 लोग मर चुके हैं। पाकिस्तान के मिनिस्टर्स कह रहे हैं कि एक तिहाई पाकिस्तान पानी के नीचे है आपका फ्लड्स के चलते। अभी तक पाकिस्तान ने इंडिया से मदद नहीं मांगी और इंडिया से मदद मिली भी नहीं है, कंडोलेंसेस जरूर मिले। पाकिस्तान के फाइनेंस मिनिस्टर मिफ्ता इस्माइल का ये बोलना है कि हम कुछ वेजिटेबल्स और एसेंशियल कमोडिटीज इंडिया से इंपोर्ट कर सकते हैं, लेकिन प्रॉब्लम ये है ना कि पाकिस्तान के मिनिस्टर्स अगर इंडिया के साथ ट्रेड शुरू करते हैं तो इमरान खान जीने नहीं देगा, बोलेगा तुम इंडिया से मदद मांग रहे हो। ओवरऑल इंडिया से मदद लेना पाकिस्तानियों में एक निगेटिव पॉलिटिकल पॉइंट हो जाता है। ये बड़ी परेशानी, क्योंकि 2019 अगस्त में जब जम्मू एंड कश्मीर का स्पेशल स्टेटस शुरू किया हमारी भारत सरकार ने, तब से लेकर इमरान खान हर इंटरनेशनल एरेना में इसके अगेंस्ट बात कर चुके हैं। लेकिन उसके बावजूद भी कोविड नाइन्टीन के समय पे फार्मास्यूटिकल प्रोडक्ट्स इंडिया से इंपोर्ट करने की उन्होंने बात की थी। अफगानिस्तान को पचास हजार मैट्रिक टन जो गेहूं है वो पाकिस्तान के थ्रू गया है। सीज फायर एग्रीमेंट जरूर इंडिया पाकिस्तान के बीच में साइन हो रखा था फरवरी 2021 में, वो foreign brokered cease fire agreement था, यूएई ने इसमें एक बड़ा मेजर रोल प्ले किया है, लेकिन ट्रेडिंग टाइज अभी भी बिल्कुल भी नॉर्मलाइज नहीं है। इंडिया बिल्कुल इंटरेस्टेड नहीं है पाकिस्तान के साथ ट्रेड करने में। पाकिस्तान को इंडिया से एसेंशियल इंपोर्ट्स की जरूरत है, लेकिन उनकी डोमेस्टिक पॉलिटिक्स उनको इस बात के लिए अलाउ नहीं करती। आठ हफ्ते से फ्लडिंग, डेथ और डिस्ट्रक्शन पाकिस्तान के अंदर देखने को मिल रहा है। पाकिस्तान के बहुत सारे सीनियर कैबिनेट मंत्री ये बोल चुके हैं कि भाई इंटरनेशनल कम्युनिटी से असिस्टेंस मांगिए, ठीक है ना। इंडिया से असिस्टेंस मांगने वाली बात जल्दी कोई कह नहीं रहा है, फिर उसको क्या नाम से फतवा अतवा जरूर होने लगेगा पाकिस्तान में उसके खिलाफ। इंडिया आप कह सकते हो एक बहुत ही एंटी इंडिया एस्टेब्लिशमेंट है और सारे एंटी इंडिया है। पाकिस्तान की कोई भी एस्टेब्लिशमेंट हो, आर्मी हो, वो एंटी इंडिया ही होते हैं। आईएमएफ जल्दी ही एक 1.2 बिलियन डॉलर का बेल आउट प्रोग्राम देने की बात कर रहा है पाकिस्तान को। इसके ऊपर बातचीत चल रही है, फ्लड्स का इसके ऊपर क्या इंपैक्ट आएगा, इसको हम समझने की कोशिश करेंगे। फिर अगली news GS paper two, national reports crimes, violent crimes in country back to pre Covid levels. Covid से पहले जितना अमाउंट में वायलेंट क्राइम्स इंडिया के अंदर होते हैं, कुछ कुछ हम उसी लेवल पे वापस पहुंचते नजर आ रहे हैं। Kidnapping, rape, atrocities against children, robberies, ये सब बढ़ गई हैं 2021 में। 2020 में थोड़ी बहुत कम हुई थी। वैसे मैं बता दूं मर्डर ज्यादा कम नहीं हुआ था 2020 में, बट बाकी क्राइम्स थोड़े बहुत कम हो गए थे, लेकिन वो क्राइम्स फिर से 2021 में बढ़ते नजर आए। ये कौन बता रहा है? नेशनल क्राइम रिकॉर्ड ब्यूरो की 2021 की रिपोर्ट बता रही है।
तो रेप केसेस की बात की जाए 2020 में रेप केसेस थे 28,046, 2021 में 31,677, 2019 में थे 32,032, तो ऑलमोस्ट 2021 में 2019 के नंबर के पास हम पहुंच गए। Cases related to kidnapping and abduction of people ये 2020 में 84,805 थे, ठीक है ना। 2019 में 1,05,000 थे, तो 2019 में 1,05,000, किडनैपिंग एबडक्शन 2020 में 84,000, तो 2020 में कम हुए, लेकिन 2021 में फिर से 1,01,707 हो गए। 2022 में मोस्ट प्रॉब्ली ज़्यादा ही होंगे, अभी खत्म नहीं हुआ है 2022, तो 2022 का डाटा 2023 में निकल के आएगा। मर्डर की अगर आप बात करो तो मर्डर 2019 में थे 28,915 और 2020 में भले कोरोना का लॉकडाउन लगा मर्डर बढ़े हैं उनतीस हज़ार एक सौ तिरानवे दो हज़ार बीस में और 2021 में उनतीस हज़ार दो सौ बहत्तर। तो मर्डर के केसेस लगातार बढ़ते नजर आ रहे हैं, कम नहीं हो रहे हैं। लेकिन overall registered cognizable crimes, cognizable crimes जहां पे मिनिमम सजा सात साल की हो, सीरियस क्राइम्स आते हैं कॉग्निजेबल क्राइम्स के अंदर। 2020 में टोटल कॉग्निजेबल क्राइम्स थे छाछठ लाख, 2021 में साठ दशमलव नौ लाख, 7.6% फॉल है। अगर आप क्राइम रेट देखो पर वन लाख पॉपुलेशन तो 2020 में था 487.8, 2021 में 445.9, तो ठीक है, आप थोड़ी बहुत तारीफ जरूर कर सकते हो। 2021 में जो ओवरऑल क्राइम्स कम हुए हैं उसकी एक वजह यह हो सकती है कि section 188 of the Indian Penal Code के अंदर कम लोगों को रजिस्टर किया जा रहा हो। Section 188 of the Indian Penal Code क्या बोलता है कि अगर किसी पब्लिक सर्वेंट ने कोई ऑर्डर प्रोमलगेट किया है और उस ऑर्डर को आप नहीं मानते हो तो डिसओबीडियंस के चलते आपको section 188 of the Indian Penal Code के अंदर चार्ज किया जा सकता है। मतलब कोविड नाइनटीन का जब लॉकडाउन लगा तो हमारी पब्लिक अथॉरिटीज को ताकत मिली, डिस्ट्रिक्ट मजिस्ट्रेट को ताकत मिली कि आप पब्लिक गैदरिंग्स को बैन कर सकते हो। अभी कोई इंडिविजुअल पब्लिक गैदरिंग्स को बैन करने वाले ऑर्डर को वॉयलेट करके बाहर निकलेगा तो पुलिस उसे धर लेगी, जेल में बंद कर देगी, सेक्शन 188 लगा देगी। तो इस प्रकार के बहुत से अरेस्ट और केसेस बनाए गए थे 2020 में। 2021 में ऐसे केसेस थोड़े कम हुए हैं, इसीलिए 2020 के कंपैरिजन में 2021 में जो total number of crimes registered हैं वो कम नजर आ रहे हैं। समझ गए भाई? सेक्शन 188 ऑफ द आईपीसी के अंदर 2020 में 6.12 लाख केसेस रजिस्टर हुए थे और 2021 में 3.22 लाख केसेस रजिस्टर हुए हैं। तो ऑलमोस्ट यहां पे आधे हो गए हैं। सेक्शन 188 ऑफ द आईपीसी का इस्तेमाल 2021 में 2020 के कंपैरिजन में काफी कम किया गया, इसलिए ओवरऑल क्राइम 2021 में थोड़ा कम नजर आ रहा है 2020 के कंपैरिजन में। ठीक है, अगली न्यूज पे आ जाते हैं। जीएस पेपर टू क्राइम्स में Delhi most unsafe metro for women. तो ये जो नेशनल कैपिटल है हमारी दिल्ली, वहां पे highest number of rape cases देखने को मिले। देश की जितनी भी 19 मेट्रोपॉलिटन सिटीज हैं, सबसे बुरे हालात दिल्ली के अंदर ही हैं। ये कौन बता रहा है? नेशनल क्राइम रिकॉर्ड्स ब्यूरो की रिपोर्ट बता रही है।
तीसरे कंसेक्यूटिव ईयर में अगर आप देखो तो इंडिया के अंदर अगर कोई एक ऐसी सिटी है जहां पे सबसे ज्यादा क्राइम होता है वुमेन के अगेंस्ट, तो वो है दिल्ली। 2021 के अंदर अगर आप बात करो तो crime against women rose by 40% over the previous year. 2021 में वुमेन के अगेंस्ट क्राइम 2020 के कंपैरिजन में 40% बढ़े। 1226 इंसिडेंट्स ऑफ रेप देखने को मिले, 136 डाउरी डेथ्स देखने को मिली, और सब कुछ दिल्ली में बड़ी इंटेंसिटी से हो रहा है। अगर आप देखो तो एक एलेज्ड गैंग रेप हुआ था 30 साल की वुमेन का चार रेलवे एम्प्लॉयज के द्वारा न्यू दिल्ली रेलवे स्टेशन के इलेक्ट्रिकल मेंटेनेंस रूम के अंदर। फिर आप देखो दिल्ली के अंदर चिल्ड्रन और सीनियर सिटीजन्स के अगेंस्ट जो क्राइम्स है ना वो भी बहुत तेजी से बढ़े हैं। ओके, 2021 में 4674 इंस्टेंसेस देखने को मिले हैं दिल्ली में, जहां पे वुमेन के ऊपर हस्बैंड या फिर उसके रिलेटिव्स ने क्रूएलिटी की है। ठीक है, अब सबसे खास बात यहां पे यह है कि कुछ ऐसे क्राइम्स होते हैं जो रिपोर्ट नहीं होते हैं। जैसे घर के अंदर जो वुमेन है उनको अक्सर कर अपने भाई के थ्रू, अपने पिताजी के थ्रू, अपने हस्बैंड के थ्रू थोड़ा बहुत you know violence झेलना पड़ता है। तो बहुत सारे ऐसे क्राइम्स रिपोर्ट ही नहीं होते। 95% क्राइम्स जो वुमेन के अगेंस्ट हो रहे हैं वो उनके रिलेटिव्स द्वारा किए जा रहे हैं और उसके ऊपर दिल्ली पुलिस का या किसी भी स्टेट की पुलिस का डायरेक्ट कंट्रोल नहीं हो सकता। लॉ एंड ऑर्डर को उस पर्टिकुलर केस में संभाल पाना काफी मुश्किल हो जाता। तो ओवरऑल इस प्रकार के क्राइम्स को रोकने के लिए क्या किया जा सकता है? तो भाई self defence training camps women के लिए लगाए जा रहे हैं दिल्ली के अंदर। दिल्ली के अंदर डार्क स्पॉट्स के पास पिंक बूथ लगाए जा रहे हैं। ऐसे डार्क स्पॉट्स जहां पे वुमेन के अगेंस्ट क्राइम बहुत ज्यादा होते हैं, तो उस केसेस में उन डार्क स्पॉट्स के पास पिंक बूथ लगाए जा रहे हैं, तो इन पिंक बूथ में इमीडिएट बेसिस पे मदद मांगी जा सकती है। ठीक है, फिर अगली न्यूज है GS paper two, welfare of vulnerable population, tribe categorisation work delays benefit. देखिए एक स्कीम लॉन्च की गई है सरकार के द्वारा। स्कीम का नाम है scheme for economic empowerment of denotified nomadic semi nomadic tribe. यहां पे एक तो हो गई डीएनटी डी नोटिफाइड ट्राइब, एक हो गई एनटी नोटिफाइड ट्राइब, एक हो गई S M S N T semi nomadic tribe. इनके लिए आप कह लो कंसोलिडेटेड टर्म दे दिया SEED, scheme for economic empowerment of denotified nomadic और सेमी नोमैडिक ट्राइब। अब इंडिया के अंदर लगभग 1400 कम्युनिटीज इस ग्रुप को बिलोंग करती हैं, लगभग 10 करोड़ इंडियन सीड कैटेगरी के अंदर आते हैं और इसी के लिए सरकार ने रिसेंटली एक स्कीम भी चलाई। सीड स्कीम के अंदर इन ट्राइब्स को फ्री कॉम्पिटिटिव एग्जाम कोचिंग दी जाएगी, हेल्थ इंश्योरेंस प्रोवाइड किया जाएगा, हाउस अपने घर के लिए फाइनेंशियल असिस्टेंस प्रोवाइड किया जाएगा, अपलिफ्ट क्लस्टर्स दिए जाएंगे इम्यूनिटी को, लाइवलीहुड इनिशिएटिव्स प्रोवाइड किए जाएंगे और उसके लिए सरकार ने पैसा एलोकेट किया 200 करोड़ रुपया।
Effective 2021-22 to 25-26। आपको एक बार को लगेगा 200 करोड़ कम है, बट ठीक है, फिर भी 200 करोड़ में बहुत कुछ किया जा सकता है। तो इस पर्टिकुलर स्कीम के अंदर अगर किसी भी इस पर्टिकुलर कम्युनिटी के मेंबर्स को मदद की जरूरत है तो वो मिनिस्ट्री में अप्लाई करें। इसके लिए एक ऑनलाइन पोर्टल खोला गया है। आपकी एप्लीकेशन के अगेंस्ट एक यूनिक आईडी आपको एलोकेट की जाएगी और फिर आप इस यूनिक आईडी के थ्रू ऑनलाइन चेक कर सकते हैं कि जो आपकी एप्लीकेशन उसको अप्रूव किया गया है या नहीं किया गया है। अब तक जो भी एप्लीकेशंस आई हैं, लगभग 402 एप्लीकेशंस अब तक आ चुकी हैं। इन 402 में 17 फ्री कोचिंग की एप्लीकेशन है, 111 हेल्थ इंश्योरेंस की एप्लीकेशन है, 222 हाउसिंग की एप्लीकेशन है, बावन लाइवलीहुड असिस्टेंस की एप्लीकेशन है। अभी तक किसी भी एप्लीकेशन पे डिसीजन नहीं लिया गया है यूनियन सोशल जस्टिस मिनिस्ट्री के द्वारा। क्यों डिसीजन नहीं लिया गया है? डिसीजन दोस्तों इसलिए नहीं लिया जा रहा है क्योंकि यहां पे इन ट्राइबल्स का प्रॉपर सब कैटेगराइजेशन नहीं हुआ। अब आप बोलोगे सब कैटेगराइजेशन क्या होता है? देखिए, इंडिया के अंदर अगर आपको कोई सरकारी स्कीम का बेनिफिट चाहिए तो वो बेनिफिट्स बहुत सारे अलग-अलग फैसेट्स के साथ जुड़ा हुआ है। जैसे फॉर एग्जांपल जब कास्ट की बात आती है तो schedule caste and schedule tribes, तो बहुत सारे जो इकोनॉमिक बेनिफिट्स हैं, रिजर्वेशन बेनिफिट्स हैं, वो इस बेसिस पे आप कह लो कंटिंजेंट है कि आपके पास एस सी एस टी का कैटेगरी सर्टिफिकेट होना चाहिए। जैसे आपको एग्जाम में कंपीट करना है और यूपीएससी के एग्जाम में आपको एससी कैटेगरी का बेनिफिट चाहिए तो आपके पास सर्टिफिकेट होना चाहिए। सर्टिफिकेट नहीं है तो आपको नहीं मिलेगा बेनिफिट, भले आप उस कम्युनिटी को बिलोंग करते हो। समझ गए बात को? तो ओवरऑल ये जो आपकी डी नोटिफाइड नोमैडिक और सेमी नोमैडिक ट्राइब्स है ना, इनका सब कैटेगराइजेशन अभी नहीं हो पाएगा। ये इतने बैकवर्ड हैं कि सब कैटेगराइजेशन नहीं करवा पाए, ऑफिशियल रिकॉर्ड्स में अपना नाम नहीं जुड़वा पाए, उनके पास कोई प्रॉपर सर्टिफिकेट नहीं है, तो स्कीम बेनिफिट भी इनको नहीं मिल पा रहा है। तो सबसे बड़ा टारगेट तो ये है कि ये जो 1400 कम्युनिटीज आती हैं, 10 करोड़ लोग हैं, इनको पहले तो आप सब कैटेगराइज करो शेड्यूल कास्ट, शेड्यूल ट्राइब्स और अदर बैकवर्ड क्लास में। इनमें सब कैटेगराइज करने के बाद आप ये डिसाइड करो कि ये डी एन टी में आती हैं, डी नोटिफाइड ट्राइब्स में आती हैं, एन टी में आती हैं, नोमैडिक ट्राइब्स में आती हैं, या एस एन टी में आती हैं, सेमी नोमैडिक ट्राइब्स में आती हैं। इस सब कैटेगराइजेशन के बाद ही सीड स्कीम का बेनिफिट इनको दिया जा सकता है। अब इसके लिए अगर आप देखो तो anthropological survey of India, tribal research institute, ये दो सौ सड़सठ अनकैटेगराइज कम्युनिटी को अभी स्टडी कर रहे हैं और कोशिश कर रहे हैं कि इनको एस सी, एस टी और ओबीसी की किसी एक पर्टिकुलर सब कैटेगराइजेशन में फिट किया जाए। और प्रॉब्लम क्या आ रही है? प्रॉब्लम ये आ रही है कि कुछ कम्युनिटीज अलग-अलग लिस्ट में इंक्लूडेड है। जैसे अगर आप बंजारा कम्युनिटी की बात करो तो दिल्ली में बंजारा कम्युनिटी को एससी लिस्ट में जगह मिलती है, राजस्थान में एसटी लिस्ट में मिलती है और उत्तर प्रदेश में ओबीसी लिस्ट में मिलती है। कुछ कुछ केसेस में तो कुछ ऐसी कम्युनिटीज है जिनको एक ही राज्य के अंदर अलग-अलग लिस्ट में इंक्लूड किया गया है। तो सरकार का बोलना है कि जब तक इन 1400 कम्युनिटीज को पूरे देश में यूनिफॉर्मली सब कैटेगराइज नहीं किया जाएगा एससी, एसटी, ओबीसी में और डी नोटिफाइड नोमैडिक और सेमी नोमैडिक में, तब तक सीड स्कीम का बेनिफिट भी इनको नहीं दिया जा सकता। तो सब कैटेगराइजेशन के चलते सीड स्कीम का बेनिफिट इन ट्राइबल्स के पास नहीं पहुंच पा रहा है। ये न्यूज थी, ठीक है भाई। अगला, NPPA launches National Pharmaceutical Pricing Authority launches apps. GS paper two government policies and intervention में न्यूज आपको काम आएगी। नेशनल फार्मास्यूटिकल प्राइसिंग अथॉरिटी क्या करती है? तो ऑब्वियसली बात है जो फार्मास्यूटिकल प्रोडक्ट्स है उनके प्राइसेस को फिक्स करती है, आपको पता है। लेकिन एनपीपीए को एड्रेस करते वक्त हेल्थ मिनिस्टर मनसुख मांडविया साहब ने रिसेंटली क्या बोला 29 अगस्त को, सिल्वर जुबली थी आपकी एनपीपीए की, कि आप केवल रेगुलेटर नहीं हो, आप एक फैसिलिटेटर भी हो। आप फार्मास्यूटिकल इंडस्ट्री को फैसिलिटेट कर रहे हो, क्वालिटी प्रोडक्ट्स फार्मास्यूटिकल इंडस्ट्री में बनाया जाए इस बात की आप लगातार कोशिश कर रहे हो। तो आप अच्छी मेडिसिन बनाइए, इनोवेटिव रिसर्च को कंडक्ट करिए, अच्छी हेल्थ के गोल को मीट करिए, वेलबींग ऑफ पीपल के बारे में सोचिए। केवल कॉमर्शियल पर्पजेस से ही एनपीपीए काम करे सही नहीं है। In fact national pharmaceutical pricing authority जो फार्मास्यूटिकल इंडस्ट्री के कॉर्पोरेट्स हैं उनको रेगुलेट करता है। तो इन कॉर्पोरेट्स को भी एड्रेस करते हुए मनसुख मांडविया साहब बोल रहे हैं कि आपका काम सिर्फ ये नहीं है कि आप दवाई बना के बेच के पैसा कमाओ, आपका काम ये भी है कि आप देश की हेल्थ सिक्योरिटी को इंश्योर करो, आप स्पीड पे मेडिसिन बनाओ कि इंडिया एक बड़ा सप्लायर बन सके मेडिसिन का पूरी दुनिया में। अब इस कंटेक्स्ट में देखिए तो इस इवेंट में दो डाटाबेसेस भी लॉन्च हुए हैं। एक तो है आपका integrated pharmaceutical database management system 2.0, एक लॉन्च हुआ है फार्मा सही दाम 2.0 ऐप। ये जो फार्मा सही दाम 2.0 ऐप है, इसके नाम से आपको पता चल सकता है कि भैया फार्मा का सही दाम डिसाइड करने के लिए है। स्पीच रिकॉग्निशन हिंदी में अवेलेबल होगा ये ऐप, इंग्लिश में भी अवेलेबल होगा, शेयर बटन होगा, मेडिसिन बुक मार्किंग होगी। तो ये जो फार्मा सही दाम ऐप है, यहाँ पे कंज्यूमर्स अपनी कंप्लेंट्स लॉन्च कर सकते हैं। एक प्रॉपर कंप्लेंट हैंडलिंग मॉड्यूल है यहाँ पे। ऐप आईओएस और एंड्रॉयड दोनों प्रकार के वर्जन्स में अवेलेबल है। तो ये जो I P D M S two point zero ये integrated responsive cloud based application है। नेशनल फार्मास्यूटिकल प्राइसिंग अथॉरिटी द्वारा इसको डेवलप किया गया है। टेक्निकल सपोर्ट इसको मिलेगा सेंटर फॉर एडवांस कंप्यूटिंग की तरफ से। तो एनपीपीए का काम यहाँ पे क्या है कि जो गवर्नमेंट का थ्रस्ट है कि भाई ease of doing business in India के अंदर बनाई जाए, इसको बनाने की कोशिश की जा रही है। Plus drug price control order 2013 के अंदर जो कुछ भी लिखा हुआ है उस कंटेक्स्ट में एक सिंगल विंडो बनाना, उसको प्रॉपर तरीके से पूरे देश में इंप्लीमेंट करवाना। एनपीपीए को सिर्फ एक रेगुलेटर नहीं, एक फैसिलिटेटर की तरह भी यहाँ पे काम करना है। फिर अगली न्यूज Current Affairs में आखिरी न्यूज है GS paper two international news की। इराकी शिया क्लेरिक सदर ने यहाँ पे रिजाइन किया, इतने भयंकर बवाल हुए, तीन लोगों की मृत्यु हो गई। तो एक इन्फ्लुएंशियल शिया क्लेरिक ने 29 अगस्त को अपना रेजिग्नेशन अनाउंस कर दिया ट्विटर पे। इनका नाम है शिया क्लेरिक मुक्तादा अल सदर। इनकी खुद की एक पॉलिटिकल पार्टी है, इनकी खुद की एक छोटी सी आर्मी है और इनको बहुत से लोग फॉलो करते हैं इराक के अंदर। वैसा ऐसा पहली बार नहीं है कि यहाँ पे मुक्तदा अल सदर ने रिजाइन किया, उससे पहले भी ये रिजाइन कर चुके हैं एक्टिव पॉलिटिक्स से।
बेसिकली अभी के लिए जो इनके पॉलिटिकल अपोनेंट्स हैं वो इनके ऊपर इल्जाम लगा रहे हैं कि बस ये तरीका है सपोर्ट खींचने का। तो जैसे ही मुक्तदा अल सदर ने यहाँ पे रिजाइन किया, वैसे ही हजारों की तादाद में जो इनके सपोर्टर्स थे वो गवर्नमेंट पैलेस में घुस गए, वायलेंट क्लैशेस यहाँ पे शुरू हो गए। तो आर्मी को यहाँ पे आना पड़ा, गोली चलानी पड़ी, तीन लोगों की मृत्यु हो गई, पंद्रह प्रोटेस्टर्स यहाँ पे गन फायर में वाउंडेड हो गए, डजन्स को टीयर गैस से चोटें आई हैं, फिजिकल इंटरेक्शन हुए आर्मी पुलिस और इन प्रोटेस्टर्स के बीच में। अभी के लिए एक नेशन वाइड कर्फ्यू लगा दिया गया है और कैबिनेट सेशंस को अभी के लिए सस्पेंड कर दिया गया ताकि पहले वायलेंस को कंटेन किया जा सके। इराक की सरकार में प्रॉपर कोalition बन नहीं पा रहा। जब इलेक्शन हुए इराक की सरकार में अल सदर की पार्टी ने सबसे ज्यादा सीटें जीती, लेकिन मेजॉरिटी बना पाए इतनी सीटें यहां पे नहीं जीती। तो अब इस कंटेक्स्ट में इराक की पॉलिटिक्स में बहुत सारे फैक्शंस डोमिनेंट हो रहे हैं। एक तो मुक्तदा अल सदर का शिया फैक्शन, फिर एक और शिया फैक्शन है जो ईरान बैक्ड है, ईरान बैक्ड शिया फैक्शन भी है आपका इराक के अंदर। अभी ईरान बैक्ड शिया सेक्शन के साथ मुक्तदा बिल्कुल भी बातचीत करने को रेडी नहीं है। भले ही दोनों फैसेट शिया सेक्शन के, लेकिन मुक्तदा वाला जो शिया फैक्शन है उसकी ईरान बेस्ड शिया फैक्शन के साथ बनती नहीं है। ठीक है, तो जो मुक्तदा अल सदर है वो क्या बोल रहे हैं, ये नेशनलिस्टिक भाषण देते हैं, रिफॉर्म एजेंडा की बात करते हैं। ये बेसिकली इराक का जो सबसे गरीब तबका है उसको रिप्रेजेंट करते हैं, ऐसा इनका क्लेम है। इनका ये बोलना है कि वो लोग जो कि इराक के पॉलिटिकल सिस्टम से बाहर निकाले जा चुके हैं उनको मुक्तदा अल सदर रिप्रेजेंट कर रहे हैं। लेकिन जब ओवरऑल इस प्रकार का वायलेंस होता है तब टेंशन हो जाती है। देखिए इराक की पॉलिटिक्स वैसे भी हिली हुई है, बड़ी मुश्किल से इस्लामिक स्टेट का कहर इराक से थोड़ा कम हुआ है। अभी ऐसे केसेस में यहां पे जरूरी है कि जितने भी पॉलिटिकल लीडर्स हैं वो बैठ के बातचीत के साथ चीजों को सॉर्ट आउट करने की कोशिश करें, क्योंकि अगर वायलेंस होगा तो वो वायलेंस देश के हित में नहीं है। ये वायलेंस देश की यूनिटी इंटीग्रिटी को तोड़ सकता है। जो अपोजिशन पॉलिटिकल पार्टी के मेंबर्स हैं उनका ये बोलना है कि पहले भी मुक्तदा अल सदर रिजाइन कर चुके हैं, इस बार भी वो रिजाइन करके ओवरऑल लोगों का you know गुस्सा भड़का के उसका फायदा उठाने की कोशिश कर रहे हैं। जो प्रोटेस्ट थे वो शिया मेजॉरिटी साउदर्न प्रोविंसेस में हुए, अल सदर की जो सपोर्टर्स थे उन्होंने oil rich province of Basra में टायर्स जला दिए, रोड को ब्लॉक कर दिया, गवर्नमेंट बिल्डिंग इन मिसान में यहाँ पे आप कह लो ये अपोजिशन होने लगा। तो कुल मिला के यहाँ पे जो अपोजिशन पॉलिटिकल पार्टीज हैं इराक की, उनका ये बोलना है कि अल सदर को बैठ के बातचीत करनी चाहिए। एकदम से यहाँ पे ट्विटर पे रिजाइनमेंट अनाउंस करके भारी बवाल मचा देना, this is should not be the way. Al Sadr के जो चीफ अपोजिशन में है वो है prime minister, former prime minister Nouri al Maliki. तो नूरी अल मलिकी ओपनली यहाँ पे अल सदर के एक्शंस को क्रिटिसाइज कर रहे हैं। हालांकि अल सदर की फॉलोइंग भी इराक के अंदर बहुत ही जबरदस्त है। तो जितने भी बड़े बड़े प्लेयर्स हैं, अगर आप वैसे तो मैं बता दूं आपको अल सदर काफी इन्फ्लुएंशियल है ईरान के अंदर। बहुत सारे इंपॉर्टेंट आप कह लो जो इराक स्टेट इंस्टीट्यूशंस में ब्यूरोक्रेट की पोस्ट होती हैं, सिविल सर्वेंट्स की पोस्ट होती हैं, वहां पे अपॉइंटमेंट अल सदर करते हैं। अल सदर के पास खुद का अपना एक आर्म्ड ग्रुप है, एक मिलिशिया ग्रुप है। हालांकि जो ईरान बैक्ड शिया पॉलिटिशियंस हैं उनके पास भी अपना एक मिलिशिया ग्रुप है।
जब अल सदर ने यहाँ रिजिग्नेशन का अनाउंसमेंट किया और भारी बवाल मच गया तो ईरान की मिलिट्री ने नेशन वाइड कर्फ्यू लगा दिया शाम को सात बजे। ईरान के जो केयर टेकर प्राइम मिनिस्टर हैं मुस्तफ़ा अल कदीमी, इन्होंने अल कदर जी से अपील की है कि आप अपने फॉलोअर्स से बोलिए कि बवाल मत करें, बैठ के बातचीत की जाए। कैबिनेट मीटिंग्स को अभी के लिए सस्पेंड कर दिया गया है। हमारी डेमोक्रेसी अभी फॉर्मेशन स्टेजेस में, तो बेटर ये रहेगा कि डेमोक्रेसी को प्रॉपर तरीके से मनाया जाए, ना कि वॉयलेंस भड़काया जाए। जो यूनाइटेड नेशंस का मिशन है इराक में, उसने भी बोला कि एक्सट्रीमली डेंजरस सिचुएशन है, केयर टेकर गवर्नमेंट को रूल करने देना ज़रूरी है, प्रॉपर तरीके से यहाँ पे एक इलेक्शन होना ज़रूरी है, अगर ये सब नहीं होगा तो कैसे काम चलेगा। फिर एक और यहाँ पे शिया स्पिरिचुअल लीडर है अल हैरी। अभी अल हैरी ने भी रिसेंटली हेल्थ पोर्टफोलियो से रिजाइन किया। जब अल हैरी ने हेल्थ पोर्टफोलियो से रिजाइन किया तब अल हैरी ने अपने सपोर्टर्स को बोला कि तुम मुक्तदा अल सदर को सपोर्ट मत करो, तुम ईरान बेस्ड जो शिया फैक्शन है अयोतुल्लाह अली खेमनई के अंदर उसको सपोर्ट करो। तो ईरान बेस्ड जो शिया फैक्शन है ना, उसकी भी काफी डिमांड है इस समय पे इराक के अंदर। तो इराक की पॉलिटिक्स थोड़े डिस्टेबलाइजिंग मोड में चल रही है, जो इनके इंटरनल फैक्शन है वो प्रॉपर तरीके से सरकार का फॉर्मेशन नहीं होने दे रहे हैं। Let's see आगे क्या होता है। तो यहाँ पे Current Affairs दोस्तों खत्म होता है, एडिटोरियल पे आ जाते हैं। वीडियो को अब तक लाइक और शेयर नहीं किया तो कर दीजिए, मैं हमेशा बताता हूँ अगर आप भूल जाओ वीडियो को लाइक और शेयर करना तो लाइक और शेयर कर देना। एडिटोरियल में पहला आर्टिकल फ्रीबीज का, ये फ्रीबीज वाला आर्टिकल मैं आपके साथ डिस्कस नहीं कर रहा हूँ, फ्रीबी वाला आर्टिकल के रिस्पेक्ट में काफी बात पहले हो चुकी। यहाँ पे एक बड़ा इंपॉर्टेंट आर्टिकल है, curing the patriarchal mindset of the legal system. Faisal C K साहब ने इस आर्टिकल को लिखा। फैजल सी के अंडर सेक्रेटरी लॉ है गवर्नमेंट ऑफ केरला में। ये क्या बात कर रहे हैं, ये बेसिकली जुडिशियल सिस्टम को क्रिटिसाइज कर रहे हैं। केरला के एक सेशंस कोर्ट ने रिसेंटली क्या किया, एंटीसिपेटरी बेल ग्रांट कर दी एक ऑथर और एक सोशल एक्टिविस्ट को। इस ऑथर और सोशल एक्टिविस्ट के ऊपर सेक्सुअल हैरेसमेंट के चार्जेस लगाए गए थे। ऐसा बोला गया था कि इस ऑथर ने under section 354 A of the Indian Penal Code एक लेडी को क्रिमिनल फोर्स के थ्रू उसकी मॉडेस्टी को आउटरेज करने की कोशिश की। ये लेडी सेक्सुअली प्रोवोकेटेड ड्रेस पहन के आ रही थी, तो ये सेक्सुअली प्रोवोकेटिव ड्रेस पहन रही चुकी लेडी, इसलिए मुझे एंटीसिपेटरी बेल दे दो, मैंने कुछ गलत नहीं किया है। मतलब लेडी ने सेक्सुअल हैरेसमेंट का चार्ज लगाया ऑथर के ऊपर, ऑथर बोल रहा है मुझे एंटीसिपेटरी बेल दो, मैंने जो कुछ भी किया वो तो इसलिए किया क्योंकि इसने सेक्सुअली प्रोवोकेटिव ड्रेस पहनी है। खास बात यहां पे यह है कि सेशंस कोर्ट ने इस पर्टिकुलर सोशल वर्कर और ऑथर की बात को मान के एंटीसिपेटरी बेल दे भी दी। ये एक आप कह लो पैट्रियार्कल माइंडसेट है। सेशंस कोर्ट जैसी चीजें जब ऐसा करने लगती है ना तब काम गड़बड़ा जाता है। वैसे केरला हाई कोर्ट ने सेशंस हाई कोर्ट के ऑर्डर को इंप्लीमेंट करने से अभी के लिए रोक दिया। अब समझिए, सेशंस कोर्ट के सामने जब मिलॉर्ड मिलॉर्ड हो रहा था तो कुछ फोटोग्राफ सबमिट की गई, और ये जो पर्टिकुलर ऑथर और सोशल एक्टिविस्ट था इसने इन फोटोग्राफ्स के थ्रू बताया कि देखो मिलॉर्ड, ये देखिए लड़की कैसे ड्रेस पहन रखी है, इस औरत ने कैसे कपड़े पहने, तो इसके कपड़े सेक्सुअली प्रोवोकेटिव हैं, तो सेक्सुअली प्रोवोकेटिव कपड़े हैं तो ये मेरे ऊपर सेक्सुअली हैरेसमेंट का चार्ज कैसे लगा सकती है, तो ये तीन सौ चौवन गलत है, मुझे एंटीसिपेटरी बेल दी जाए। और केरला, ये केरला की सेशंस कोर्ट ने एंटीसिपेटरी बेल दे भी दी। अब इस पर्टिकुलर फिनोमिना को फ्रूडियन स्लिप कहा गया।
फ्रीडम स्लिप को जुडिशियल टर्म्स में, लीगल टर्म्स में क्या बोला जाता है? एरर इन स्पीच, मेमोरी और action that occurs to do the interface of an unconscious subdued wish और इंटरनल ट्रेड ऑफ थॉट। अगर आपका internal train of thought backward है, अगर आप दकियानुसी विचारधारा रखते हो और अपनी दकियानुसी विचारधारा के आधार पर कोई उल्टा सीधा डिसीजन सुनाते हो तो वो गलत होगा। अभी इस औरत ने सेक्सुअली प्रोवोकेटिव ड्रेस पहनी है, इस बेसिस पे आप वुमेन का ऑब्जेक्टिफिकेशन करके बोल रहे हो कि नहीं भाई इसने सेक्सुअली प्रोवोकेटिव ड्रेस पहुंची तो सेक्सुअल हैरेसमेंट सही है, ये गलत है, और आप जो एंटीसिपेटरी बेल दे रहे हो वो गलत है। सुप्रीम कोर्ट ने clearly Aparna Bhat versus state of the Madhya Pradesh 2021 में बोला था कि ऐसी कोई भी रीजनिंग जिससे जेंडर वायलेंस के केसेस में सर्वाइवर को ट्रिविलाइज किया जाए, उसके ऑफेंस को कम करने की कोशिश की जाए, ऐसा कोई भी सर्कमस्टांसेस प्रोड्यूस नहीं किया जाएगा। Aparna Bhat versus state of Madhya Pradesh cases में जहां पे भी जेंडर वायलेंस का केस हुआ है, उन जेंडर वायलेंस के केसेस में कोई भी एक ऐसा सर्कमस्टांस सामने रखना जिससे ऑफेंस कम होता नजर आए, जिससे सर्वाइवर को आप नीचा दिखाते हुए नजर आओ, वो आपको नहीं करना है। ये बात क्लियर कट सुप्रीम कोर्ट ने पहले बोल रखी है अपर्णा भट्ट 2021 के जजमेंट में। ठीक है भाई, तो ऐसे कंटेक्स्ट में एक लड़की क्या कपड़े पहन रही है उसके बेसिस पे एक्यूज्ड को यहां पे रियायत नहीं दी जा सकती। मतलब आप इंडियन वुमेन के ऊपर किसी प्रकार का मॉडल कोड ऑफ कंडक्ट नहीं लगा सकते कि हाँ भाई इंडियन वुमेन है तो इस प्रकार से काम करेगी तो सही है, अगर दूसरी तरीके से कर रही तो सही नहीं है, ये सही नहीं है। और सबसे खास बात यह है कि जो दकियानूसी टाइप के लोग हैं, जो गांव में रह रहे हैं या अपनी फर्जी बनाई हुई दुनिया में रह रहे हैं, वो एक बार को ऐसा सोचे तो उनको डंडियाने का काम जुडिशरी का है। अभी जब केरला की सेशंस कोर्ट जैसी कोर्टें ही इस प्रकार के रिग्रेसिव डिसीजन देने लगेंगी तो कैसे काम बनेगा? अरे हम तो कोर्ट से उम्मीद करते हैं ना कि कोर्ट सबके राइट्स को बचाएगा, तो कोर्ट ही वुमेन राइट्स को बचाएगा। अभी कोर्ट ही यहां पे वुमेन राइट्स के रिस्पेक्ट में बोल रहा है कि नहीं भाई इसने सेक्सुअल प्रोवोकेटिव ड्रेस पहनी थी इसलिए एंटीसिपेटरी बेल में दे रहा हूं, तो ये तो भाई देखिए सुप्रीम कोर्ट की गाइडलाइंस का वायलेशन है, वुमेन राइट्स का यहाँ पे वायलेशन है। अब इसके लिए बहुत सारे और केसेस को यहाँ पे कोट करके रखा गया। अभी जो जस्टिस इंदिरा बनर्जी हैं, सीनियर मोस्ट वुमेन जज हैं सुप्रीम कोर्ट के अंदर, उन्होंने ये बोला है कि 1950 से लेके अब तक सुप्रीम कोर्ट में केवल 11 वुमेन जजेस आई हैं। तो ऑब्वियस सी बात है, अगर हमारी जो हाईएस्ट जुडिशरी है, हाई सुप्रीम कोर्ट है, अगर इसमें ज़्यादा वुमेन होंगी तो जो डिसीजन मेकिंग प्रोसेस होगा वो ज़्यादा इंक्लूसिव होगा, रिस्पॉन्सिव होगा, पार्टिसिपेटरी होगा। तो जुडिशियली में कहीं ना कहीं वुमेन का इन्वॉल्वमेंट बढ़ाना जरूरी है। जो जुडिशियल करिकुलम होता है वहां पे वुमेन रिलेटेड फेमिनिस्ट ज्यूरिस्प्रूडेंस को जोड़ना जरूरी है। देखिए ऐसा नहीं है कि केवल इंडिया के अंदर ही जुडिशियल सिस्टम आप कह लो कंजर्वेटिव रहा है। अगर आप यूएस की बात करो तो यूएस के अंदर भी बहुत से केसेस हैं। एक Bradwell versus state of Illinois case है 1872 का supreme court of United States का।
इस पर्टिकुलर केस में क्या बोला गया? God designed the sexes to occupy different spheres of action, that it belong to men to make, apply and execute laws. मतलब Bradwell versus state of Illinois Supreme Court US क्या बोल रहा है कि भैया भगवान ने डिसाइड कर दिया कि कौन सा सेक्स क्या करेगा, ठीक है ना, और उस हिसाब से सेक्सों को काम करना है। तो मैन का काम है कि आप लॉज को बनाओ, उनको अप्लाई करो। अब उस केस में एक लेडी थी मायरा ब्रैडवेल नाम की, ये स्टेट ऑफ इलिनॉइस में रहती थी, ये जजों के पास गई सुप्रीम कोर्ट के और उन्होंने बोला कि भाई मुझे लॉ प्रैक्टिस करना है। तो मायरा ब्रैडवेल ने बोला कि मैं लॉयर बनना चाहती हूँ, मुझे वकील बनना है। तो जजेस ने क्या बोला कि नहीं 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 नहीं, तुम वकील नहीं बन सकती, तुम क्यों वकील बनोगी, अरे तुम तो वुमेन हो, तो तुम्हारा काम है वाइफ बनना, मदर बनना, तो अपना काम करो, ये वकालत वकालत वाले काम सब आदमी पे छोड़ दो। तो 1872 में यूएस की सुप्रीम कोर्ट ने भी ऐसे रिग्रेसिव और कंजर्वेटिव डिसीजंस दिए हैं। हालांकि आज की डेट में वुमेन लॉज यूएस के अंदर ठीक ठाक है, हालांकि अभी भी कंजर्वेटिव जजेस ने उनके अबॉर्शन लॉ को उड़ा दिया, तो वुमेन एम्पावरमेंट में एक धक्का लगाया यूएस के अंदर। तो ये मैंने एक इंस्टेंस यहाँ पे डिस्कस किया आपके साथ। इंडिया के अंदर भी ओवरऑल वुमेन राइट्स को मेंटेन करना आज के लिए जरूरी है, और ये अपने आप नहीं होगा, कभी-कभी वुमेन्स को अपने राइट्स के लिए यहाँ पे लड़ना भी पड़ेगा। बट हाँ, जब जेन्युइन हो तब लड़िए, ठीक है ना। हर जगह देखिए क्या होता है, दो तरीके का वुमेन एम्पावरमेंट होता है। एक तो ये होता है कि आपको कोई दबा रहा है, आप उसके अगेंस्ट लड़ रहे हो, कि मान लो as a in a capacity of women आपको किसी ने दबाने की कोशिश की, ठीक है ना, कि ये मत करो, वो मत करो, वो मत करो, तो उसके लिए आपने लड़ा, अपने राइट्स को असर्ट किया। दूसरा क्या है कि आपको कोई दबा नहीं रहा है, आप बिना मतलब ही गाते फिर रहे हो कि वुमेन एम्पावरमेंट, वुमेन एम्पावरमेंट, हमको दबा दिया। तो एक लॉजिक होना चाहिए आपके एक्शंस के पीछे, क्योंकि अगर आप बिना वजह हर जगह एक ही बात राग लापते फिरोगे विदाउट एनी रीजन, तो आपको कोई सीरियसली नहीं लेगा। और सबसे खास बात यह कि हमारे सोसाइटी में पैट्रियार्कल माइंडसेट को बदल करने के लिए हमारे सोशल लीगल सिस्टम को बदलने की जरूरत है। तो लॉ स्टूडेंट्स को जब करिकुलम में पढ़ाया जाता है तो फेमिनिस्ट ज्यूरिस्प्रूडेंस उनको पढ़ाया जाना चाहिए। हमारे यहाँ पे लीगल प्रैक्टिशनर्स का सेंसिटाइजेशन होना चाहिए, जुडिशियल ऑफिसर्स को फेमिनिस्ट ज्यूरिस्प्रूडेंस के बाद पढ़ाना चाहिए। स्टैनफोर्ड इंसाइक्लोपीडिया ऑफ फिलोसफी क्या बोलती है? Feminist philosophy of law identifies the pervasive influence of patriarchy and masculinist norm on legal structures and demonstrates their effects on the material condition of women and girls and those who may not conform to cisgender norms. It also considers the problem at the intersection of sexuality of law and develops reforms to correct gender justice, exploitation and restriction. तो यही बोला जा रहा है कि भाई फेमिनिस्ट फिलॉसफी ऑफ लॉ में ये साफ-साफ लिखा हुआ है कि जब फेमिनिज्म से रिलेटेड चीजें आती हैं तो जो मैस्कुलिन नॉर्म्स है हमारी कंजर्वेटिव सोसाइटी में, और ये कंजर्वेटिव सोसाइटी केवल डेवलपिंग नहीं डेवलप्ड कंट्रीज में भी एग्जिस्टेंट है, तो इनके लिए एक तो सोशल अवेयरनेस लाना जरूरी है, प्लस लीगल सिस्टम्स में प्रॉपर रिटर्न प्रावधान लाने जरूरी है, ताकि कहीं पे भी अगर फीमेल रिलेटेड लॉज को वायलेट किया जा रहा है और या उनके अगेंस्ट किसी भी प्रकार का डिस्क्रिमिनेशन किया जा रहा है तो हम उसको रूट कॉज से उससे लड़ सकें, ठीक है ना। एक इंडिविजुअल की प्राइवेसी और डिग्निटी को मेंटेन करना जरूरी है और वुमेन की प्राइवेसी डिग्निटी को मेंटेन करना जरूरी है। तो एक वुमेन क्या कपड़ा पहन रही है, इस कपड़े पहनने के बेसिस पे एक जज उसको नहीं एसेस करेगा कि तुम ये क्या कर रही हो।
देखिए अब यहां पे कुछ किंग्स की बात की गई। पंद्रह में King Henry three of France ने क्या बोला कि वेलवेट, सेटिन और डेमास्क जैसे जो फैब्रिक्स हैं वो केवल एलीट क्लास पहनेंगे, आम आदमी नहीं पहनेंगे। किंग ने ये बोला, King Henry three of France ने पंद्रह सौ तिरासी में क्या बोला कि भगवान इस बात पे नाराज है कि ये कपड़े आम आदमी को बजाय, सॉरी, एलीट आदमी के बजाय आम आदमी पहन रहे हैं। आम आदमी ये कपड़ा पहन रहे हैं, इस बात पे भगवान एंग्री है। भगवान को तो यही काम बचा है ना कि वो सबका कपड़ा ही देखते फिरेंगे। फिर overall King Edward four of England ने चौदह में ओवरऑल एक और ऐसा ही ऑर्डर इशू किया कि भाई जो आम आदमी है ये महंगे कपड़े पहने तो ये नहीं चल पाएगा। तो भाई देखो, ये तो उस समय के किंग थे और उस समय किंग कैसे सोचते थे कि भैया हम तो भगवान के बिहाफ पे यहाँ पे हैं, तो हम तो भगवान को आंसर है, बोले भगवान क्या बोल रहा है हम तुमको बताएंगे। लेकिन अब वो जमाना नहीं रहा है। उस समय के डिक्टेटर्स ने अपना चलाया। आज की डेट में जो जुडिशरी है उसको डेमोक्रेटिक प्रिंसिपल्स के हिसाब से चलना है, ना ना कि ये किंग एडवर्ड फोर और King Henry three of fine four के हिसाब से, समझ गया। तो ये ओवरऑल यहां पे था। तो King Henry three, King Edward four और बिशप ऑफ the ब्यूइस, ये सब जो ओवरऑल पुराने इंस्टेंसेस हैं इसलिए दिए गए हैं। पुराने समय में जो ओवरऑल पैट्रियार्कल माइंडसेट था वो पैट्रियार्कल माइंडसेट आज की डेट में नहीं होना चाहिए, और खासकर जुडिशरी का तो बिल्कुल भी नहीं होना चाहिए। लेकिन जुडिशरी का हो रहा है एक्चुअली में, ये थोड़ा सा अनफॉर्चुनेट हो गया है। फिर अगला आर्टिकल है the new facets of terrorism. R K Raghavan साहब ने इस आर्टिकल को लिखा, फॉर्मर सीबीआई डायरेक्टर, और अजय गोयल साहब ने लिखा, सिक्योरिटी एनालिस्ट है बेस्ड इन यूरोप। अभी क्या है, रिसेंटली दो अटैक्स हुए, इन दो अटैक्स के बेसिस पे ओवरऑल इस आर्टिकल को समझाया जा रहा है। एक अटैक तो सलमान रश्दी का है। सलमान रश्दी को न्यूयॉर्क में ओवरऑल चौंतीस साल पहले लिखी सैटेनिक वर्सेस के लिए अटैक किया गया। अनफॉर्चुनेटली, मतलब चोट तो इनको लगी, फॉर्चुनेटली ये मरे नहीं है अभी। चौंतीस साल पहले इन्होंने जो लिखा है उसके लिए अभी इनके ऊपर अटैक किया गया। मतलब ओवरऑल जो टेररिस्ट हैं उनकी याददाश्त इतनी बड़ी है कि आज भी वो चीजों को याद करके बैठे हैं। सलमान रश्दी अभी के लिए रिकवर हो रहे हैं। एक इंसिडेंट हुआ बीस अगस्त को मॉस्को में, जब उनतीस वर्षीय दारिया दुगीना ने, जो कि आप कह लो रशिया के व्लादिमीर पुतिन की जो कंजर्वेटिव आइडियोलॉजी फ्रेंड है अलेक्जेंडर ड्यूगिन, इनकी डॉटर थी। तो व्लादिमीर पुतिन ने जो इन्वेजन किया था यूक्रेन का, इसको सपोर्ट कर रहे थे अलेक्जेंडर ड्यूगिन, और उनकी डॉटर भी बहुत आउटस्पोकन थी। इसको एक कार बॉम्ब एक्सप्लोजन में मार दिया गया। बाद में रशियन सिक्योरिटी सर्विसेज ने बताया कि एक वुमेन के ऊपर इनको डाउट है, और ओवरऑल एक वेबसाइट भी है, एक यूक्रेनियन वेबसाइट है जहां पे एक हिट लिस्ट लिखी हुई है। इस हिट लिस्ट में वो रशियन स्टेट सिक्योरिटी के ऑफिशियल्स जो कि रशियन इन्वेजन को सपोर्ट कर रहे हैं उनको यूक्रेन वाले चुन चुन के मान रहे हैं। और इस हिट लिस्ट पे ओवरऑल इस लड़की का भी नाम था जिसको यहां पे मार दिया गया, दारिया दुगीना। हालांकि यूक्रेन वालों ने बोल दिया कि ऐसा कुछ भी नहीं है, लेकिन दारिया दुगीना का नाम इस हिट लिस्ट में था, और जब दारिया दुगीना की मृत्यु हो गई तो उस नाम के सामने एलिमिनेटेड भी लिख के आ गया।
तो ओवरऑल अब ये दो इंसिडेंसेस आपको देखने को मिल रहे हैं। इन इंसिडेंसेस के बिहाफ पे फेडरल ब्यूरो ऑफ इन्वेस्टिगेशन को थोड़ा टेंशन में होना चाहिए। खास बात यह है कि सलमान रश्दी के ऊपर जो अटैक हुआ है चौबीस साल के स्लीपर के द्वारा, एक अनरजिस्टर्ड ऑफेंडर था, एफबीआई रिकॉर्ड में ये कोई टेरर सस्पेक्ट नहीं था। उसके बावजूद इतने पुराने फतवे के ऊपर उसने यहाँ पे एक्शन ले लिया और सलमान रश्दी को मार दिया। ये अपने आप में एफबीआई को टेंशन लेने वाली बात है। यूके और यूएस ने बहुत लंबे समय तक सलमान रश्दी को प्रोटेक्ट किया। अमेरिकन सिक्योरिटी, अब इतना लंबा समय बीत चुका था, चौंतीस साल बीत चुके थे, तो लोगों को लग रहा था कि यार अब कुछ नहीं होगा, तो कहीं ना कहीं गार्ड थोड़ा लोअर डाउन कर दिया था। लेकिन उसके बाद भी ऐसा कुछ हो जाएगा ये किसी को भी अंदाजा था नहीं। तो कहीं ना कहीं यूएस यूके इन दोनों के लिए सोचने वाली बात है कि आप लंबे समय तक किसी चीज़ को प्रोटेक्ट करो और उसके बाद भी ओवरऑल वो पब्लिक मतलब टेररिस्ट की मेमोरी में इस हद तक एच होके बैठ जाता है कि कभी ना कभी वो ओवरऑल यहाँ पे इस प्रकार से बदला लेगा। तो इससे कहीं ना कहीं यूएस एजेंसीज के लिए और दुनिया भर की एजेंसीज के लिए एक टेंशन वाली बात उठती है। साथ साथ ये जो मॉस्को वाला इंसिडेंट है ये रशियन इंटेलिजेंस के लिए भी एक सवाल खड़ा करता है, रशियन लॉ इन्फोर्समेंट एजेंसीज के लिए भी एक सवाल खड़ा करता है। तो बेसिकली जब भी टेररिज्म से रिलेटेड अटैक्स होते हैं तो उस समय पे एक लिमिट के बाद उन अटैक्स को थ्वार्ट कर पाना काफी मुश्किल हो जाता है। आज की डेट में डेमोक्रेसीज और ऑटोक्रेसीज हर प्रकार के टूल्स का इस्तेमाल कर रही है सिटीजन्स के ऊपर स्पाई करने के लिए। आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस के जमाने में petabytes of online data existent है। अभी रिसेंटली अगर आप देखिए, रशिया से एक न्यूज निकल के आई थी कि वहां पे एक टेररिस्ट पकड़ा गया जो कि इंडिया के अंदर सुसाइड बॉम्बिंग प्लान कर रहा था, उज्बेकिस्तान का था। फिर किर्गिस्तान के भी कुछ ऐसे टेररिस्ट हैं जो कि इंडिया के अंदर इन्फिल्ट्रेट करके सुसाइड बॉम्बिंग करने की कोशिश कर रहे हैं। कुछ ऐसे भी लोग हैं जिनको इंडिया के अंदर ऐसे लीडर्स को टारगेट करने के लिए भेजा जा रहा था जिन्होंने प्रॉफिट साहब के ऊपर गलत स्टेटमेंट्स दिए। तो कहीं ना कहीं हमारे या ऑथर ये बोल रहा है कि हमारे लीडर्स हैं, उनको अपना भाषण देते वक्त माइंडफुल होना चाहिए कि कहीं ना कहीं वो भी असैसिनेशन के टारगेट यहाँ पे ना बन जाए। आज की डेट में टेक्नोलॉजी, सॉफ्टवेयर टूल्स, इसको ईव्स ड्रॉपिंग के लिए इस्तेमाल किया जाता है, लेकिन प्रीएम्पशन और अर्ली डिटेक्शन की कोई भी गारंटी नहीं है। ज़रूरी यह है कि अलर्ट विजिलेंस को रखा जाए और ये अलर्ट विजिलेंस आपको एटर्निटी तक रखा होगा। इंटरनेशनल कोऑपरेशन करना ज़रूरी है, तब जाके ओवरऑल हम थोड़ा बहुत इस टेररिज्म के मिनेस को रोक पाएंगे। ऐसा यहाँ पे कुछ बताया जा रहा है। हालांकि ऑथर ये भी शायद कहने की कोशिश कर रहा है कि पूरी तरीके से इस टेररिज्म के मेनेस को रोकना ऑलमोस्ट इम्पॉसिबल होता सा नजर आ रहा है। अगला article, redefining direct benefit transfers. भैया देखिए, डायरेक्ट बेनिफिट ट्रांसफर का मतलब क्या होता है कि आपने सीधी मदद, सीधा कैश बेनिफिशियरी के बैंक अकाउंट में ट्रांसफर कर दिया और बेनिफिशियरी उसको किसी भी हिसाब से खत्म करे। अब यहां पे जो ऑथर है वो डायरेक्टली आंध्र प्रदेश की सरकार के लिए काम कर रहा है, वाई एस जगन मोहन रेड्डी की तारीफ करता नजर आ रहा है। उन्होंने बोला है कि डायरेक्ट बेनिफिट ट्रांसफर जिस प्रकार से जगन मोहन रेड्डी साहब ने इस्तेमाल किया है वैसा किसी ने भी इस्तेमाल नहीं किया। जगन मोहन रेड्डी साहब ने तीन अड़तालीस किलोमीटर की पदयात्रा की। उन्होंने बोला कि लाइफ्स ऑफ लोगों को क्वालिटेटिवली बदल दूंगा। इसके लिए स्कीम लॉन्च की नवरत्नालु 2019 के इलेक्शन मैनिफेस्टो में। नवरत्नालु स्कीम एक फ्रीबी की तरह लगेगी, लेकिन ये एक्चुअली में फ्रीबी नहीं है, ये डेवलपमेंट कर रही है लोगों की जिंदगी का, ठीक है ना। बेसिकली नवरत्नालु स्कीम के थ्रू जरूरतमंद लोगों के अकाउंट में सीधे सीधे पैसा कमाया पहुंचाया जा रहा है जब उनको सबसे ज्यादा जरूरत है। 2020-21 के फाइनेंस कमीशन में देखिए, 2020-21 फाइनेंशियल ईयर में फाइनेंस कमीशन, 15वीं फाइनेंस कमीशन की रिकमेंडेशन के हिसाब से ओवरऑल एक राज्य के पास उसका 41% पैसा सेंट्रल टैक्सेस से पहुंचना चाहिए, लेकिन आंध्र प्रदेश के पास केवल 29.35% पहुंचा। उसके बावजूद 2019 से लेकर अब तक वाई एस जगन मोहन रेड्डी की सरकार ने एक दशमलव पैंसठ लाख करोड़ एलोकेट किए नवरत्नालु स्कीम को। और डीबीटी से रिलेटेड कुछ पैरेलल स्कीम्स यहां पे और भी चलाई गई हैं, जैसे कि Jagananna Amma Vodi scheme, YSR Rythu Bharosa scheme, YSR Cheyutha scheme, YSR Aasara scheme. अब एक एक करके कुछ कुछ स्कीम्स को देखते हैं। एक स्टेट की डेवलपमेंट के लिए, एक देश की डेवलपमेंट के लिए एजुकेशन एक बहुत इंपॉर्टेंट फैक्टर है। अभी मिनिस्ट्री ऑफ एजुकेशन रिपोर्ट अगर आप 2016-17 देखो तो जो ग्रॉस इनरोलमेंट रेशियो है आंध्र प्रदेश में प्राइमरी एजुकेशन में वो था 84.48, जबकि नेशनल रेट था 99। तो कहीं ना कहीं आंध्र प्रदेश का नेश-, मतलब gross enrolment rate national rate से कम था। तो इस ग्रॉस इनरोलमेंट रेशियो को बढ़ाने के लिए वाई एस जगन मोहन रेड्डी जी की सरकार ने लॉन्च की अम्मा वोडी स्कीम। अम्मा वोडी स्कीम में आंध्र प्रदेश की सरकार ने जो भी माएँ थी उन माओं से बोला कि अपने बच्चों को स्कूल भेजो। अगर तुम अपने बच्चों को स्कूल भेजोगी और तुम्हारे बच्चों की स्कूल में 75% मैंडेटरी अटेंडेंस है तो हर माँ को 15,000 रुपए दिए जाएंगे एक साल के अंदर। तो एक साल तक अगर माँ अपने बच्चों को 75% अटेंडेंस के साथ स्कूल भेज रही है तो ओवरऑल माँ को 15,000 रुपए पर साल दिए जाएंगे। तो ऑब्वियस सी बात है, जो गरीब तबका है, जो ओवरऑल बच्चों का पैसों कमाने के रिस्पेक्ट में इस्तेमाल कर रहा है, वो क्या करेगा कि 75% अटेंडेंस के साथ बच्चों को स्कूल भेजेगा। और बच्चे अगर स्कूल जाएंगे तो उनको मिड डे मील स्कीम तो मिलेगा ही मिलेगा, साथ साथ ज्ञान भी मिलेगा। और उस ज्ञान के अंदर एक अपॉर्चुनिटी होगी उन एंटरप्राइजेस बच्चों के लिए जिनके अंदर टैलेंट होगा, कम से कम उनको आगे बढ़ने की सीढ़ी मिलेगी। तो इस स्कीम से जो ग्रॉस इनरोलमेंट रेशियो 2015-16 में छिहत्तर दशमलव अड़तालीस था, नेशनल एवरेज अस्सी दशमलव संतानवे के सामने, ये 2019-20 में इक्यासी पॉइंट दो हो गया, नेशनल एवरेज 77.8 के सामने। ये बात हो रही सेकेंडरी लेवल की। इससे पहले जो ग्रॉस एनरोलमेंट रेशियो था वो प्राइमरी लेवल का था, तो कंफ्यूज मत होइएगा, ठीक है ना भाई। फिर अम्मा वोडी के साथ साथ और भी बहुत से प्रोग्राम्स लॉन्च किए गए हैं, जैसे विद्या देवाना, वसाथी दीवाना, गुरु मुड्डा, विद्या कनुका, माना बाड़ू नादू नीडू। इससे इंफ्रास्ट्रक्चर इंप्रूवमेंट किया गया गवर्नमेंट स्कूल्स के लिए। इंग्लिश मीडियम स्कूल, मतलब इंग्लिश मीडियम में पढ़ाई कराई गई स्कूलों में।
बैजूस के साथ पार्टनरशिप करके quality oriented education module government schools में देने की कोशिश की गई है। टैब्स प्रोवाइड किए गए हैं बच्चों को आठवीं क्लास तक के, जो कि नवंबर 2022 से ओवरऑल क्लासेस में जा रहे हैं, तो ऐप्स के थ्रू पढ़ें। तो रेवोल्यूशनाइज करने की कोशिश की है एजुकेशन सिस्टम को किसने? जगन मोहन रेड्डी साहब ने, और पूरे देश के लिए इसको मॉडल बना के सामने रखा है। फिर ओवरऑल देखा जाए तो फार्मर्स जो कि क्राइसिस में थे आंध्र प्रदेश के अंदर, इन फार्मर्स को इनफॉर्मल सोर्सेज से लोन उठाते पड़ते थे बड़े इंटरेस्ट रेट पे। तो इसके लिए जगन मोहन रेड्डी साहब ने क्या किया, तो जगन मोहन रेड्डी साहब ने Y S R youth Bharosa scheme चलाई है, जिसके चलते साढ़े तेरह हजार रुपए हर सालाना पचास लाख अट्ठावन फार्मर्स को ट्रांसफर किए जाते हैं। तो तेईस हजार आठ सौ पचहत्तर करोड़ का डायरेक्ट बेनिफिट ट्रांसफर हुआ Y S R youth Bharosa scheme के अंदर। और इसके चलते देखिए तो एग्रीकल्चर सेक्टर में चार दशमलव एक छह परसेंट की ग्रोथ देखने को मिली है। इसके साथ साथ यूथ भरोसा केंद्र बनवाए जगन मोहन रेड्डी साहब ने, जिससे फार्मर्स की सारी रिक्वायरमेंट जैसे कि soil testing, seeds, fertilizers, crop procurement at village level, इसको पूरा किया गया। Sunnavadi, input subsidy, zero crop insurance, women empowerment हर जगह पे वोट कैचिंग स्लोगन होता है, बट आंध्र प्रदेश में नहीं। आंध्र प्रदेश में वाई एस आर रेड्डी साहब ने लॉन्च की वाई एस आर चेयुथा स्कीम, जिसके अंदर वो वुमेन जो कि 45 से 60 साल की एज ग्रुप में आती थी, इकोनॉमिकली वीकर सेक्शंस को बिलोंग करती थी, उनको सालाना मतलब चार साल में पचहत्तर हजार रुपए की पैसों की मदद दी जाएगी माइक्रो बिजनेस स्टैब्लिश करने के लिए। मदद चौबीस दशमलव नौ लाख वुमेन को दी गई है। तो ऐसे वुमेन तबके को, एजुकेशनल तबके को, हेल्थ के तबके को, बच्चों के तबके को अलग-अलग प्रकार से जगन मोहन रेड्डी साहब ने हेल्प करने की कोशिश की है, ओवरऑल स्कीम्स को ग्राउंड लेवल पे पहुंचाने की कोशिश की है। तो इन कोशिशें के थ्रू कुछ अच्छा काम हुआ है। फिर पुरानी सरकार को थोड़ा बहुत यहाँ पे क्रिटिसाइज भी किया गया, उस पर्टिकुलर पॉइंट को मैं यहाँ पे छोड़ देता हूँ। वाईएसआर आसरा स्कीम के अंदर देखिए, रूरल इकोनॉमी को इंप्रूव करने के लिए वाईएसआर आसरा स्कीम लॉन्च की गई थी, ठीक है ना। और इस आसरा स्कीम के अंदर ये जो मतलब जो भी लोन वगैरह दिए गए हैं वो चार साल में चुनाए जा सकते हैं। पच्चीस हजार पांच सौ सत्रह करोड़ के लोन यहाँ पे बांटे गए हैं अठहत्तर लाख छिहत्तर हजार वुमेन को, ठीक है ना। और ओवरऑल इन वुमेन्स को सहूलियत दी गई कि अगले चार साल में कम कम इंस्टॉलमेंट्स में आप अपने लोन वापस कर दो। अभी बहुत सारे लोग इस प्रकार की स्कीम्स को फ्रीबीज बोलेंगे, फालतू का खर्चा बोलेंगे, लेकिन यहाँ पे ऑथर बोल रहा है कि नोबेल लॉरिएट जैसे प्रोफेसर एस्टर डुफ्लो ने इस प्रकार की डायरेक्ट बेनिफिट ट्रांसफर स्कीम्स को फ्रीबी नहीं माना है। उनका यह मानना है कि इस प्रकार की स्कीम लॉन्ग टर्म्स में स्टेट की डेवलपमेंट और लोगों की डेवलपमेंट में बड़ा ही मेजर रोल प्ले करती है। तो आप अपने व्यू पॉइंट नीचे कमेंट बॉक्स में बताइए कि जो वाई एस आर जगन मोहन रेड्डी जी की स्कीम्स हैं ये कितनी यूजफुल हैं, कितनी यूजफुल नहीं है। फिर अगली न्यूज कांग्रेस कोनुंड्रम। कांग्रेस थोड़ी टेंशन में चल रही है भाई। पोल शेड्यूल अनाउंस हो गया है, नए प्रेसिडेंट का इलेक्शन हो रहा है कांग्रेस के अंदर। जो इनकम्बेंट पार्टी प्रेसिडेंट है सोनिया गांधी, इनकी तबीयत खराब है, राहुल गांधी जी प्रेसिडेंट बनना नहीं चाहते। सत्रह अक्टूबर तक एक प्रेसिडेंट को चुनना है। कांग्रेस प्लान कर रही है कि साढ़े तीन हजार किलोमीटर की पदयात्रा करेगी बारह स्टेट्स में, दो यूनियन टेरिटरीज में, एक सौ पचास दिन में। भारत जोड़ो यात्रा कहा जाएगा उसको, यूनाइटेड इंडिया मार्च। गांधी जी इसको लीड करेंगे। और दिल्ली में एक रैली प्लान की उन्होंने चार सितंबर को प्राइस राइज के अगेंस्ट।
बट कहीं ना कहीं गांधी फैमिली एक स्पॉट में है। गांधी फैमिली का कोई टॉप पे आना नहीं चाहता। अगर गांधी फैमिली से कोई इलेक्ट करके प्रेसिडेंट बन जाता है तो सबसे पहले इनको क्रिटिसाइज किया जाएगा कि ये काम गड़बड़ कर रहे हैं। दूसरा, गांधी फैमिली के सपोर्ट से मान लो कोई सीनियर लीडर, मान लीजिए अशोक गहलोत साहब प्रेसिडेंट बन भी जाते हैं, तो भी उस पर्टिकुलर डिसीजन को एक इंडिपेंडेंट डिसीजन, एक ना इन्फ्लुएंस करने वाला डिसीजन कहा जाएगा। इस बात को लेकर भी अलग अलग लोगों के अपने अलग अलग व्यू पॉइंट्स होंगे। नो डाउट कांग्रेस पार्टी इस समय पे डिक्लाइन में जा रही है। अभी पहले जैसे हालात नहीं है कि कुछ इलेक्शंस रुक जाओ तो हम जीत ही जाएंगे, ऐसा कुछ भी नहीं है। इस समय पे अगर कांग्रेस को जीतना है तो कहीं ना कहीं अपनी पार्टी को अंदर से रिवैम्प करना पड़ेगा और बहुत हद तक गांधी फैमिली के लीडर्स पे बहुत चीज़ें डिपेंड करेंगी। अभी गुलाम नबी आज़ाद साहब जो कि कांग्रेस के साथ एसोसिएटेड रहे हैं, बहुत लंबे समय तक पॉलिटिशियन रहे हैं, तीस साल तक ये राज्यसभा के मेंबर रहे हैं, यूनियन मिनिस्टर रह चुके हैं, जम्मू एंड कश्मीर के चीफ मिनिस्टर रह चुके हैं, इन्होंने तक ने कांग्रेस के ऊपर इल्जाम लगाते हुए चिट्ठी में उल्टा सीधा लिख के रिजाइन कर दिया। ये बोल दिया कि कांग्रेस को एक कोटरी, एक स्मॉल ग्रुप ऑफ पीपल चला रहे हैं। तो इससे आप समझ सकते हो कि कांग्रेस पार्टी के अंदर का ऑर्गेनाइजेशन बहुत कमजोर पड़ रहा है। ऑथर यहां पे बोल रहा है कि कांग्रेस पार्टी अपने सबसे इन्फ्लुएंशियल लीडर्स को अपने साथ नहीं जोड़ पाई। ममता बनर्जी जी ने एक समय पे कांग्रेस छोड़ा, शरद पवार ने छोड़ा, वाई एस जगन मोहन रेड्डी ने छोड़ा। तो आज की डेट में कांग्रेस पार्टी को अंदर से अपने आप को रिफॉर्म करने की जरूरत है। कांग्रेस पार्टी को एक ऐसी पार्टी की तरह देखा जा रहा है जो पॉपुलर लीडर्स को छोड़ देती है और अनपॉपुलर लीडर्स को अपने पास रखती है, लेकिन ये अनपॉपुलर लीडर्स को अपने पास रखने वाला जो स्टेप है वो कांग्रेस पार्टी के अगेंस्ट जा रहा है। तो इसको रोकने के लिए कांग्रेस पार्टी क्या कर रही है ये आगे आने वाले कुछ समय में पता चलेगा। और फाइनली इंडिया के रिस्पेक्ट में बात की गई तो फुटबॉल के फील्ड में इंडिया की हालत वैसे ही खराब है। अगर देखा जाए तो फीफा के पॉइंट टेबल में इंडिया की रैंक है 104। उसमें भी 15 अगस्त वाले दिन जब हमने अपनी पचहत्तरवीं वर्षगांठ मंगा रहे थे, आज़ादी का अमृत महोत्सव मना रहे थे, आज़ादी दिवस मना रहे थे, उसी समय पे फीफा ने हमको सस्पेंड कर दिया। हालांकि वो सस्पेंशन रिवोक हो गया है, लेकिन इसके बावजूद एक नुकसान हुआ है। जो केरला गोकुलम की टीम है वो AFC women's club championship Uzbekistan में नहीं जीत पाई। जब पता था हमारे देश के एडमिनिस्ट्रेटर्स को कि ये टीमें पार्टिसिपेट नहीं कर पाएंगी, तो सही समय पे डिसीजन क्यों नहीं लिया गया? जिस प्रकार से इंडियन ओलंपिक कमेटी ने डिसीजन लिया है, उस प्रकार से एआईएफएफ ने डिसीजन क्यों नहीं लिया? और क्यों प्रफुल्ल पटेल जैसे एडमिनिस्ट्रेटर 12 साल कुर्सी पर बैठने के बाद भी अपनी कुर्सी नहीं छोड़ रहे थे? इन सब चीज़ों के बारे में पहले सोचना चाहिए था। सुप्रीम कोर्ट का इंटरवेंशन एक नेसेसिटी थी, हालांकि उसको थर्ड पार्टी की तरह देखा गया और उस इंटरवेंशन को अभी के लिए खत्म कर दिया गया है, लेकिन ओवरऑल अभी के लिए जो इंटरिम सेक्रेटरी है ना, वो भी सुप्रीम कोर्ट के सीओए द्वारा अपॉइंट किए हुए हैं, सुनंदो धर। तो जरूरी यह है कि आगे आने वाले समय में जो हमारे पॉलिटिकल मास्टर्स हैं, ज़्यादातर केसेस में इन पर्टिकुलर ग्रुप्स में जो प्रेसिडेंट होता है वो एक पॉलिटिकल पॉलिटिशियन होता है, इन पॉलिटिशियंस की अकाउंटेबिलिटी को मेंटेन करना जरूरत है। स्पोर्ट्स ऑर्गेनाइजेशन में गवर्नमेंटल रेड टेप नहीं होना चाहिए। पॉलिटिशियंस ये जो पावर एंजॉय करते हैं इन एसोसिएशंस में वो नहीं होनी चाहिए। इन एसोसिएशंस को एक प्रोफेशनल बॉडी की तरह काम करना चाहिए अगर आने वाले समय में हमको स्पोर्ट्स में अच्छा परफॉर्म करना है तो। तो ये था ओवरऑल एनालिसिस दोस्तों। I hope आपको कुछ ना कुछ यूजफुल जानने को मिला। अपने व्यू पॉइंट नीचे कमेंट बॉक्स में दीजिएगा, हो सके तो चैनल को शेयर कीजिएगा। सुपर thanks का ऑप्शन चाहे तो दबा सकते हैं।